मुई सियम शिवराज की चेतावनी का असर हुआ है आज से हमीदिया रोट के रेस्टोरेशन का काम शुरू होगा महाप और मालती राय का इस पर बयाद सामने आया है उन्होंने कहा कि पीजवलू जी और नगर निगम समनबाई के साथ काम करेगा सडकों के सुधार के लिए तैयारी की जा रही है पहले हमीदिया रोट के रेस्टोरेशन का काम शुरू होगा सियम ने राज्थानी की सडकों की दुर्गती पर नारास्की व्यक्त की थी और इसी नाराजकी का और मुख्यमंत्री की चेतावनी का बसर भी देखने को मिला है आज से हमीदिया रोट के रेस्टोरेशन का काम शुरू होने जा रहा है सडकों की मरमत आज से शुरू की जाएगी लगभक 50% सडके है रासारी भुपाल की जोकी जरजर हो चुकी है और इनी सडकों को लेकर मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चोहान ने चेतावनी दी थी और मुसियम की चेतावनी का बसर भी देखने को मिलरायात से काम शुरू होने वाला है और इसी पर महापौर मालती राय ने भी बयान दिया महापौर का कहना है कि पीड़ावलू जी और नगर निगम समन्वे के साथ काम करेगा भुपाल की सडकों को लेकर मुख्यमंत्री ने नाराजी वेक्ट की है और साथ पर पर कहा है कि 15 दिन के अंदर तमाम सडकें दुरूस्त होनी चाहिए हमारे साथ भुपाल महापौर मालती रहे हैं उसे बात करेंगे मुख्यमंत्री ने सडकों को लेकर नाराजी दिताई है कब तक काम शुरू हो पाएगा और निश्यर्थी निडिया की चिंता को नंगर निगाम धंधीरता से लेगा और जिस जगें पर नंगर educators के द्वारा पूरा आपा है लेकिन कई शड़के ऐसी यहां नगर निगम को दुरस्ट करना है ऐसी है जहां पर देखा जाता है कि यह काम के लिए वो खोटते हैं लेकिन रेस्टोरेशन नहीं हो पाता बता जाता है नंगर निगम और पीडवलूडी की भी समय नहीं है ने आपस में समय हो चुका है और यह रेस्टोरेंट का काम जो है वो स्टार्ट हो जाएगा मिलकुल मुख्यमंत्री की सक्ति के बाद माना जा रहा है कि सड़कें दुरस्त होंगी हाला कि पंदा दिन का समय दिया है और आज तीसरा दिन है संभवता माना जा रहा है कि एक दो दिन में सड़कों का जो रेस्टोरेंट का काम है वो स्टुरू हो जाएगा असमी सींग की साथ सुरस्तर माबंसली उस भोपाल